Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, HTML course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Meta Tags. डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे कि Meta Tags क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो एट्रीब्यूट्स हैं Meta Tags के वो क्या होते हैं, किस तरीके से Meta Tags का इस्तेमाल किया जाता है और SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से Meta Tags कितने इंपॉर्टेंट है या किन किन Meta Tags का हमें ध्यान रखना चाहिए SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से। सभी चीज़ों को हम लोग आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर Meta Tags का मतलब क्या होता है। तो अगर बेसिक डेफिनेशन के ऊपर जाएं हम लोग तो आप देख सकते हो यहाँ पर meta tag defines meta data about an HTML document. अब मेटा डेटा का क्या मतलब होता है? मेटा डेटा का सीधा सा मतलब है information about information. Data is basically information. तो जो हम बात करते हैं इंफॉर्मेशन अबाउट इंफॉर्मेशन की, this is basically meta data. सीधा सा मतलब समझने की कोशिश करते हैं। जैसे SEO वाले जो बंदे हैं उन्होंने मेटा डिस्क्रिप्शन का तो खूब नाम सुना होगा, या अभी तक आप लोग समझ गए होंगे कि मेटा डिस्क्रिप्शन क्या होता है। तो मेटा डिस्क्रिप्शन में हम लोग क्या मेंशन करते हैं, हमारा जो वेब पेज होता है उसका जो कंटेंट है वो किस बारे में है उसको हम डिफाइन करते हैं मेटा डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो meta description basically an information है एक एडिशनल इंफॉर्मेशन की। एडिशनल इंफॉर्मेशन कौन सी? Web page. अरे भाई वेब पेज के ऊपर हम लोग कुछ इंफॉर्मेशन डालते हैं और मेटा डिस्क्रिप्शन के हम अंदर हम लोग इस इंफॉर्मेशन के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं कि ये वाला हमारा पेज इस बारे में, यही चीज़ तो हम मेंशन करते हैं मेटा डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो इंफॉर्मेशन की information is basically meta data. तो वही यहां पर लिखा हुआ है कि मेटा टैग डिफाइन करता है meta data about an HTML document. I believe ये बेसिक सी जो डेफिनेशन है वो आपको क्लियर हो गई होगी, जो मैंने आपको एग्जांपल बताया मेटा डिस्क्रिप्शन का उससे। फाइन। उसके बाद जितने भी आपके जो Meta Tags होते हैं ये बेसिकली प्रेजेंट होते हैं आपके हेड सेक्शन में। अगर आप मेटा डिस्क्रिप्शन को यूज करते हैं तो आपको पता होगा कि हेड सेक्शन के अंदर ही आप यूज करते हैं। मेटा कीवर्ड्स को अगर आप यूज करते हैं तो आपको पता होगा आप हेड सेक्शन के अंदर आप उनको यूज करते हैं। तो जितने भी आपके Meta Tags होते हैं उनको कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, HTML डॉक्यूमेंट के हेड सेक्शन के अंडर जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद मेटा डेटा कभी भी पेज के ऊपर नहीं दिखती है, इट इज मशीन पार्सेबल, मतलब ये सिस्टम्स के लिए, ये ब्राउजर्स के लिए, ब्राउजर्स को समझने के लिए, ह्यूमंस के लिए नहीं है। फाइन। तो ये बात भी हमें क्लियर होनी चाहिए कि मेटा डेटा का इस्तेमाल जो है वो ह्यूमंस नहीं करते। फॉर एग्जांपल हम लोग जो है स्कीमा मार्कअप का यूज करते हैं। स्कीमा मार्कअप भी तो एक तरीके का मेटा डेटा ही है, वो मेटा डेटा है। और मेटा डेटा किस लिए यूज होती है? सर्च इंजन्स को और ज्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए। आई बिलीव ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। यहाँ पर मैंने इस पॉइंट को थोड़ा सा डिफाइन भी किया है। Meta data is used by browsers, how to display content और रीलोड पेज। ये मैंने एग्जांपल लिया हुआ है क्योंकि एक जो है मेटा टाइप आप देखोगे, मेटा डेटा टाइप वो हमारा रिफ्रेश भी होता है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से पेज को रीलोड किया जा सकता है, तो उस वजह से यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट जो एट्रीब्यूट्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं मेटा टैग के, उसको भी हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो जो सबसे पहला एट्रीब्यूट आप देख रहे हो वो कैरेक्टर सेट एट्रीब्यूट है। ये डिफाइन करता है कि जो आपका HTML डॉक्यूमेंट है उसकी कैरेक्टर इनकोडिंग क्या है। मैं आपको एग्जांपल देकर बताता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं सबलाइम पे आ जाऊं और यहाँ पर जैसे ही मैं HTML डॉक्यूमेंट लिखने की कोशिश करता हूँ, अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पर एक दिख रहा होगा, ठीक है, मेटा, यहाँ पर कैरेक्टर सेट और इसके अंदर एक वैल्यू आपको यहाँ पर दिख रही होगी। फाइन, तो यहाँ पर आप पहले इसका थोड़ा सा स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करो। मेटा टैग केवल एक टैग होता है, ऐसा नहीं है कि ये ओपनिंग टैग भी होगा और इसका क्लोजिंग टैग भी होगा। जैसे टाइटल टैग होता है, जैसे हमारा बॉडी टैग होता है, जैसे हमारा हेड टैग होता है। हेड टैग में क्या होता है, ओपनिंग भी होती है टैग की और क्लोजिंग भी होती है। बट मेटा टैग में आपकी टैग ही होता है, ऐसा नहीं है कि ओपनिंग का अलग टैग है और क्लोजिंग का अलग टैग है। अब यहाँ पर देखो, ये तो मेटा टैग की को डिफाइन करने वाली बात हो गई। ये जो आपको कैरेक्टर सेट दिख रहा है, ये जो आपको नेम दिख रहा है, ये है हमारे मेटा टैग के एट्रीब्यूट्स, ठीक है, ये एट्रीब्यूट्स हैं। और उन एट्रीब्यूट्स की वैल्यू को डिफाइन करने के लिए कंटेंट एट्रीब्यूट को यूज किया जाता है। मतलब नेम भी एक एट्रीब्यूट ही आप समझो इसको, और कंटेंट को भी आप एक तरीके से एट्रीब्यूट ही समझो। तो नेम डिफाइन कर रहा है किस टाइप की मेटा डेटा है और कंटेंट डिफाइन कर रहा है कि इस मेटा डेटा के अंदर कौन सी इंफॉर्मेशन होगी। That is it, right. तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं डिस्क्रिप्शन का सिंटेक्स आपको दिखाऊं, मेटा डिस्क्रिप्शन का, तो वो किस तरीके से होता है, इस तरीके से हम लोग उसको मेंशन करते हैं, मेटा नेम, ठीक है, और इज इक्वल टू यहाँ होता है हमारा डिस्क्रिप्शन, और इसके अंदर हम लोग यहाँ पर जाकर फिर फर्दर कंटेंट के अंदर जो हमें डिस्क्रिप्शन लिखना है, this is our description of page, जो भी हमें लिखना होता है वो हम यहाँ पर जाकर लिख देते हैं। तो अगर मैं इसको समझने की कोशिश करूं तो यहाँ पर तो हमने मेटा टैग डिफाइन कर दिया और उसके बाद ये उसका एट्रीब्यूट है, और कंटेंट भी एक तरीके से एट्रीब्यूट ही होता है जिसके अंदर कुछ वैल्यू होती है, जिस भी टाइप के मेटा टैग का हम लोग इस्तेमाल करें। तो डिस्क्रिप्शन क्या होगा, that is basically defined into content. इसी तरीके से हम लोग जो हमारा मेटा कीवर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं, मैं वापस आ जाता हूं एक बार के लिए, मैं मेटा यहाँ पर कीवर्ड्स ले लेता हूं एक बार के लिए, meta name is equal to मैं कीवर्ड्स ले लेता हूं। फाइन। अभी जो है SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको इस्तेमाल नहीं करते, पहले इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता था। फॉर एग्जाम्पल मेरे को रखना है digital marketing services, digital marketing company, ये सारी चीज़ें हमें रखनी है। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा ये मेटा टैग हो गया, ये मेटा का एट्रीब्यूट हो गया, ये भी मेटा का एट्रीब्यूट हो गया, ये उसके अंदर की वैल्यू हो गई। फाइन, वापस आ जाते हैं हम लोग। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो हैं वो हमारे एट्रीब्यूट्स हैं। कैरेक्टर सेट एक एट्रीब्यूट है, नेम एक एट्रीब्यूट है, ठीक है, और नेम में भी हम डिफाइन करते हैं डिस्क्रिप्शन रखना है हमें, जनरेटर रखना है, कीवर्ड्स रखना है या व्यू पोर्ट रखना है हमें, ये डिफाइन करते हैं हम लोग। तो एक और जो मेटा टैग का आप एट्रीब्यूट देख रहे हो दैट इज बेसिकली कंटेंट। तो कंटेंट के अंदर हम लोग वैल्यू जो हमारी एसोसिएटेड होती है नेम एट्रीब्यूट के साथ, मतलब यहां पर मैं फिर से आपको एक बार समझाने के लिए बता देता हूं, नेम एट्रीब्यूट हमारा क्या है, डिस्क्रिप्शन। तो डिस्क्रिप्शन के साथ जो वैल्यू हमारी एसोसिएटेड होती है उसको हम लोग कंटेंट एट्रीब्यूट के अंदर रखते हैं। उसी तरीके से हमारे पास एक दूसरा ये वाला जो आप देख सकते हो, ये हमारे पास एक एट्रीब्यूट है यहाँ पर। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट meta tags की अगर मैं बात करूं विद रिगार्ड्स टू SEO, तो डिस्क्रिप्शन हमारे पास होता है, ठीक है, मेटा डिस्क्रिप्शन का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। इसके ऊपर SEO वाली प्लेलिस्ट के अंदर मैंने बहुत डिटेल में बात करी कि मेटा डिस्क्रिप्शन का यूज़ क्यों करना चाहिए, किस तरीके से करना चाहिए, बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या है, कीवर्ड्स का किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। तो SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पर बहुत ही डिटेल में मैंने बात करी है। तो जिन लोगों को मेटा डिस्क्रिप्शन क्या है और डिटेल में समझना है, आप लोग प्लीज़ जाकर SEO वाली जो प्लेलिस्ट है उसको फॉलो करिएगा। मेटा कीवर्ड जैसे मैंने अभी आपको बताया कि इसका भी इस्तेमाल उतना ज़्यादा नहीं होता है, गूगल भी बोलता है कि अब हम इसको कंसीडर नहीं करते हैं, ठीक है। उसके बाद होते हैं हमारे मेटा रोबोट्स। तो जैसे फॉर एग्जांपल आप देखते होगे इस टाइप से आपको सिंटेक्स कहीं कहीं पर दिखता होगा, मेटा नेम, ठीक है। तो अभी आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा, आई बिलीव ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप ये कंफ्यूज ना रहो कि ये लिखा गया है। मतलब एज अ डिजिटल मार्केटर हमें समझ में आना चाहिए कि ये टैग जो है ये क्या इंफॉर्मेशन कैरी करता है। तो यहाँ पर मेटा हो गया, मेटा टैग डिफाइन करने वाली बात हो गई। नेम की मैं बात करूँ तो क्या है भाई, ये एट्रीब्यूट है। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ तो रोबोट्स है, ठीक है। और रोबोट्स के अंदर क्या वैल्यू है कि भाई हम रोबोट्स को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि इंडेक्स करना है और फॉलो करना है, तो दिस इज मेटा रोबोट्स। इसी तरीके से मेटा रिफ्रेश होता है, इसका जो अगर आप देखोगे सिंटेक्स आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो इफ यू वांट कि कुछ टाइम के बाद जो पर्सन आपके उस पेज के ऊपर आया है वो पेज रिफ्रेश हो जाए या वो पर्सन जो है वो रीडायरेक्ट हो जाए दूसरे पेज के ऊपर, if if this is something that you want, तो आप मेटा रिफ्रेश का इस्तेमाल करते हो। बट ये काफ़ी पुरानी चीज़ हो गई, आज के टाइम में हम इस चीज़ का इस्तेमाल नहीं करते हैं। आज के टाइम में हम लोग थ्री ओ वन वगैरह जो रीडायरेक्शन है हमारा, हम उनका इस्तेमाल करते हैं। तो SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखो दो ही तीन आपके मेटा जो हैं वो इंपॉर्टेंट हैं। रोबोट्स हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, कीवर्ड्स का भी इस्तेमाल होता नहीं है। तो इस टाइप से दो तीन तरीके के ही मेटा टैग जो है वो SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बस इस वीडियो का जो मेन पर्पस था वो ये था कि आपको समझ में आए कि जो हमारे meta tags होते हैं उनका सिंटेक्स क्या होता है और एक एक चीज़ का मतलब क्या होता है। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.